नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि दिसंबर 2020 के महीने में बम्पर भर्तियां आ चुकी है। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए पांच ऐसी बड़ी भर्तियों की नोटिफिकेशन की जानकारी लेकर आया हूं, जिनके लिए अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो आज इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि पांच ऐसी बम्पर भर्तियां आ चुकी है जिसके लिए सभी कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, अगर आप दसवीं पास, बारहवीं पास, ग्रेजुएट पास या आईटीआई, डिप्लोमा या डिग्री पास हैं तो आप सभी कैंडिडेट्स इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जी हां, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे दिसंबर 2020 की इस बम्पर भर्तियों के बारे में। लगभग डेढ़ लाख पदों पर यह बम्पर भर्तियां आ चुकी है, जो कि ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है और मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। इनमें से ज्यादातर जो वैकेंसीज है वो सीधी भर्ती है। इन भर्तियों के लिए आपकी एग्जाम भी नहीं होगी, तो यहां पर आपकी परीक्षा का जो प्रेशर है, टेंशन है, वो भी नहीं रहेगा। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सभी से निवेदन है, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए इसी प्रकार सरकारी नौकरियों की जानकारी लेकर आते रहते हैं रोजाना। और दोस्तों, अपने सभी साथियों के साथ सभी ग्रुप में शेयर कीजिएगा ताकि आपके दोस्तों को भी दिसंबर 2020 की इस बम्पर भर्ती की पूरी जानकारी मिले, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको एक एक करके सभी वैकेंसीज की जानकारी देंगे, तो आपके फ्रेंड्स को भी इस वैकेंसी की जानकारी हो और वो भी अप्लाई कर सके। और रोजाना इसी प्रकार सरकारी नौकरियों की जानकारी के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं एक एक करके उन तमाम पांचों भर्तियों के बारे में। दोस्तों, इन सभी भर्तियों की जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा आपको हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो वीडियो देखने के बाद में आप जाएं गूगल में सर्च करें Sarkari Today News dot com. जी हां दोस्तों, जैसे ही आप W W W dot Sarkari Today News dot com search करेंगे, आपके सामने सबसे ऊपर पहले ये वेबसाइट आ जाएगी। यहां पर आप जाकर के सभी वैकेंसीज की जानकारी ले सकते हैं और अप्लाई भी कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं कि करके सबसे पहले नंबर की जो वैकेंसी है वो है एसएससी। जी हां, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एसएससी द्वारा सीजीएल के नोटिफिकेशन की। दोस्तों आपको बता दें, एसएससी द्वारा दिसंबर में इसके आवेदन मांगे जा रहे हैं और इसके लिए आप देखते हैं कौन कौन सी पोस्ट पे वैकेंसी है। असिस्टेंट की टोटली वैकेंसी है, इंस्पेक्टर की है, सब इंस्पेक्टर की भी है, डिविजनल अकाउंट की है और अकाउंटेंट की है, और यहाँ पर अकाउंटेंट्स की भी है, टैक्स असिस्टेंट की भी है, सब इंस्पेक्टर की भी है। देख सकते हैं आप वेरियस कैटेगरीज में वैकेंसीज है, लगभग 5000 प्लस वैकेंसी यहां पर देखने को मिलेगी और आवेदन केवल आपको ऑनलाइन ही करने होंगे। और सिलेक्शन प्रोसेस में आपकी यहां पर ऑनलाइन एग्जाम होगी, जिसमें टायर वन और टायर टू दो एग्जाम आपकी होगी। अगर आप क्वालिफाइड होते हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। सैलरी यहां पर आपको एज पर एसएससी के रूल्स के मुताबिक मिलेगी, जो कि एसएससी द्वारा सीजीएल की जो लेवल होती है उसी के अकॉर्डिंग आपको सैलरी मिलेगी। यहां पर ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं।
एज लिमिट यहाँ पर है 18 साल कम से कम और मैक्सिमम जो है 32 वर्ष है। उसके अलावा इसमें में छूट लग से है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं एप्लीकेशन फीस यहाँ पर जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपए है और S C S T all female और पीएच के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट जो है आप सभी कैंडिडेट्स ऑनलाइन करा सकते हैं। जॉब लोकेशन जो है ऑल ओवर इंडिया की रहेगी। यहाँ पर ग्रेजुएट पास कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप BA, BCom, BSc, B BTech pass है किसी भी सब्जेक्ट में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन जो है इसके 21 दिसंबर से लेकर के 25 जनवरी 2021 तक चलेंगे। माफ कीजिएगा 2021 तक है यहाँ पर। और यहाँ पर भी 29 मई 2021 में आपके एग्जाम होंगे टायर वन के। और यहाँ पर आवेदन करने का लिंक एक्टिवेट हो जाएगा आपका 21 दिसंबर से, ठीक है। आवेदन नोटिफिकेशन का लिंक ये रहा, आप यहाँ से नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दूसरी वैकेंसी की जो निकाली जा रही है। जी हां दोस्तों, आज ही ये नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है airport authority of India AAI का, ठीक है। तो यहां पर इस नोटिफिकेशन के बेसिस पे आपको जानकारी देंगे। तो पोस्ट की बात करते हैं तो यहां पर मैनेजर और जूनियर एग्जीक्यूटिव की वैकेंसीज है, वेरियस कैटेगरीज में है। अगर आप चाहते हैं एयरपोर्ट में जॉब करना तो दोस्तों ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। तीन सौ अड़सठ टोटल वैकेंसी यहां पर जारी की गई है। आवेदन इस वैकेंसी के लिए केवल ऑनलाइन ही मांगे जा रहे हैं। सैलरी आपको यहां पर चालीस हजार से लेकर एक लाख चालीस हजार रुपए तक पर मंथ मिलेगी सैलरी, वो जो कि काफी अच्छी सैलरी है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल। एज लिमिट जो है मैक्सिमम बत्तीस है, उसके अलावा आईसीयू में छूट लग से है रिजर्व कैंडिडेट्स को। एप्लीकेशन फीस यहां पर ऑल अदर कैंडिडेट्स के लिए थाउजेंड रुपीज है, वहीं एससी एसटी फीमेल के लिए वन सेवेंटी है और पीडब्ल्यूडी के लिए और अप्रेंटिस वाले कैंडिडेट्स के लिए बिल्कुल फ्री है। जिन्होंने अप्रेंटिस कर रखी है और जो अप्रेंटिस के बेसिस पे अप्लाई करना चाहते हैं वो फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। पेमेंट जो है आपको ऑनलाइन करना होगा किसी भी माध्यम से। Education qualification B BTech pass candidates apply कर सकते हैं। अगर आप यहां पर बैचलर डिग्री होल्डर हैं बीएससी के अंदर तो आप अप्लाई कर सकते हैं। रिलेवेंट डिसिप्लिन में अगर आप हैं क्वालिफाइड तो आप अप्लाई जरूर कीजिएगा। यहां पर क्वालिफिकेशन की पूरी इंफॉर्मेशन दे रखी है। पंद्रह दिसंबर से लेके चौदह जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक आवेदन चलेंगे। यहां पर आवेदन करने का लिंक है नोटिफिकेशन के साथ में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं तीसरे नंबर की एक और नई वैकेंसी की। तो दोस्तों यहां पर तीसरे नंबर की जो वैकेंसी है वो है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की तरफ से। जी हां, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की तरफ से sales officer, banker, branch manager, sales manager, relationship manager, all other vacancies भी यहां पर देखने को मिल रही है, जिसमें एम एमटीसी की है, क्लर्क की है, अकाउंटेंट की है और भी वैकेंसीज यहां पर देखने को मिलेगी। थाउजेंड प्लस यहां पर वैकेंसीज है। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना है। सिलेक्शन प्रोसेस में आपकी यहां पर इंटरव्यू होगी और सैलरी जो है आपको as per IDFC first bank के रूल्स के मुताबिक आपको मिलेगी। ऑल ओवर इंडिया की जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट जो है मिनिमम एटीन ईयर है और मैक्सिमम जो है फिफ्टी ईयर्स है, ठीक है। और यहाँ पर एप्लीकेशन फीस जो है सभी कैंडिडेट्स के लिए बिल्कुल फ्री है। अगर आप जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी या किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। Education qualification tenth, twelfth, graduate या पोस्ट ग्रेजुएट अगर आप पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मतलब टेंथ पास कैंडिडेट्स भी इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
आवेदन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, आप आवेदन करना चाहते हैं तो यहां पर लिंक है, यहां पर जाकर के आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों पांच वैकेंसी के अलावा तीन ऐसी और नई वैकेंसीज है जिनका आप सभी को जानकारी होना बहुत जरूरी है और अप्लाई करना बहुत जरूरी है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको पांच नहीं आठ वैकेंसियों की जानकारी दूंगा। तो हम बात कर रहे हैं फोर्थ नंबर की वैकेंसी की, चौथे नंबर की वैकेंसी की जो निकाली जा रही है Rajasthan subordinate and ministerial services selection board द्वारा। जी हां दोस्तों, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वन विभाग की ओर से फॉरेस्टर की और फॉरेस्ट गार्ड की वैकेंसी आ चुकी है। बम्पर वैकेंसी है एक हजार एक सौ अट्ठाईस पदों पर। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना है। यहां पर सिलेक्शन प्रोसेस में आपकी रिटन एग्जाम होगी, उसके बाद आपका फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट है, उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट है, इंटरव्यू होगी, उसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा। ठीक है, अगर आप यहां पर क्वालिफाइड होते हैं इन सभी एग्जाम्स में तो आपको यहां पर ज्वाइनिंग मिलेगी। एज लिमिट जो है यहाँ पर फॉरेस्टर के लिए है अठारह से चालीस वर्ष, वहीं फॉरेस्ट गार्ड के लिए है अठारह से चौबीस वर्ष। ठीक है, आयु सीमा में छूट अलग से है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए क्रीम लेयर के लिए चार सौ पचास है, वहीं BC OBC non creamy layer के लिए यहाँ पर तीन सौ पचास है, एससी एसटी के लिए ढाई सौ रुपए है। पेमेंट जो है आप ऑनलाइन करा सकते हैं किसी भी माध्यम से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर फॉरेस्टर के लिए है टेंथ पास और फॉरेस्ट गार्ड के लिए है बारहवीं पास। तो अगर आप दसवीं पास हैं तो फॉरेस्टर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और बारहवीं पास कैंडिडेट जो है फॉरेस्ट गार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, आवेदन शुरू हो रहे हो रहे हैं इसके आठ दिसंबर से और सात जनवरी दो हजार इक्कीस इसकी लास्ट डेट है आवेदन करने की। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं पांचवें नंबर की, फिफ्थ नंबर की वैकेंसी की जो निकाली जा रही है State Bank of India SBI द्वारा अप्रेंटिस की वैकेंसी। दोस्तों एसबीआई बैंक द्वारा अप्रेंटिस की जो वैकेंसी है आठ हजार पांच सौ टोटल वैकेंसी है। लेकिन ध्यान दीजिएगा यहां पर अगर आप ये अप्रेंटिस का कोर्स कर लेते हैं जो कि काफी कम समय का होता है और यहां पर आपको स्टाइफंड भी दिया जाता है जो कि काफी अच्छा दिया जाता है। तो दोस्तों यहां पर अप्रेंटिस करने के बाद में जैसे ही कोई परमानेंट वैकेंसीज निकलती है, मान लीजिए क्लर्क की, एसओ की या पीओ की कोई सी भी वैकेंसीज निकलती है तो यहां पर आपको सबसे पहले प्रेफरेंस दी जाएगी। तो दोस्तों ये बेनिफिट आप ले सकते हैं और यहां पर आप अपना समय बचा सकते हैं क्योंकि यहां पर आपको प्रेफरेंस भी दी जाएगी। यहां पर आपको जो है आपको प्रेफरेंस के साथ साथ आपको जो है यहां पर मार्क्स में भी आपकी जो है कटौती की जाएगी, आपको उसका बेनिफिट भी दिया जाएगा। ठीक है, तो यहां पर आपके लिए काफी बेनिफिट्स है अगर आप अप्रेंटिस की ये अप्रेंटिस करते हैं तो एसबीआई का। ठीक है, तो यहां पर आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा अप्रेंटिस के लिए वो रिटन एग्जाम और इंटरव्यू रहेगा। ऑल ओवर इंडिया की जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। यहां पर सैलरी एज ए स्टाइफंड आपको मिलेगा पंद्रह हजार से लेकर उन्नीस हजार रुपए। एज लिमिट जो है बीस से अट्ठाईस है। उसके अलावा आईसीयू में छूट लगता है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं एप्लीकेशन फीस जनरल ओबीसी के लिए तीन सौ है और एससी एसटी और पीएच के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट जो है आप ऑनलाइन करा सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहां पर any graduate pass candidates apply कर सकते हैं। अगर आप ग्रेजुएट हैं किसी भी स्ट्रीम में, किसी भी सब्जेक्ट में तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं बीस नवंबर से दस दिसंबर दो हज़ार बीस लास्ट डेट है आवेदन करने की। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं छठे नंबर की वैकेंसी के बारे में। दोस्तों छठे नंबर की वैकेंसी भी काफी अच्छी वैकेंसी है अगर आप बैंक की तैयारी कर रहे हैं तो, क्योंकि केनरा बैंक में स्पेशलिस्ट ऑफिसर एसओ की वैकेंसी आ चुकी है। यहां पर पोस्ट आप देखते हैं काफी सारी वेरियस कैटेगरीज के अंदर वैकेंसीज है, तो यहां पर काफी अच्छी आपको वैकेंसी देखने को मिल रही है। दोस्तों बीस टोटल वैकेंसी आउट हो चुकी है, नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, आवेदन ऑनलाइन शुरू हो चुके हैं।
बैंक की जॉब है। सिलेक्शन प्रोसेस में यहाँ पर आपकी रिटन एग्जाम होगी, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। सैलरी जो आपको मिलेगी वो मिलेगी इकतीस हजार सात सौ से पैंतालीस हजार नौ सौ रुपए। ऑल ओवर इंडिया की जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट जो है बीस से पैंतीस साल है और आयु सीमा में छूट लग है रिजर्व कैंडिडेट्स को। एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए छह सौ है प्लस जीएसटी, एससी एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए सौ रुपए प्लस जीएसटी। पेमेंट आप ऑनलाइन करा सकते हैं किसी भी माध्यम से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर ग्रेजुएट और post graduate pass candidates apply कर सकते हैं। अगर आप किसी भी सब, सब्जेक्ट में ग्रेजुएट हैं या पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आप अप्लाई जरूर कीजिएगा। आवेदन 25 नवंबर से लेकर 15 दिसंबर 2020 तक चलेंगे। आपके जो एग्जाम है जनवरी फरवरी 2021 में होंगे, जो कि टेंटेटिव है। आवेदन करने का लिंक यहाँ पर है नोटिफिकेशन के साथ में। अब बात करते हैं सातवें नंबर की वैकेंसी की जो निकाली जा रही है डीआरडीओ। जी हां दोस्तों, defence research and development organisation DRDO NPOL की तरफ से ये वैकेंसी है। जूनियर रिसर्च फेलो की पोस्ट है, जेआरएफ की पोस्ट है। ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं और आवेदन का जो मोड है केवल ऑनलाइन है, ईमेल के माध्यम से। कोची की जॉब लोकेशन है, इकतीस हजार रुपए पर मंथ आपकी सैलरी रहेगी। एज लिमिट जो है मैक्सिमम 28 साल है और एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहां पर M E M Tech B B Tech pass candidates apply कर सकते हैं। आवेदन शुरू हो चुके हैं इसके ऑलरेडी। जी हां दोस्तों, आपको 4 नवंबर से लेकर के विद इन 30 डेज आपको अप्लाई करना होगा। तो आप मान लीजिए कि आपको 26 दिसंबर तक आपको अप्लाई कर देना है, ठीक है। तो आज ही अप्लाई कर दीजिएगा। यहां पर नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन आपको नोटिफिकेशन में आपको ईमेल आईडी भी मिल जाएगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं ईमेल आईडी आपको यहां पर भी देखने को मिल जाएगा। तो आपको इस ईमेल आईडी पर आपको मेल करना होगा। यहां पर ईमेल आईडी भी दिया गया है। तो अधिक जानकारी के लिए आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। अब बात करते हैं फाइनली आठवें नंबर की वैकेंसी की जो निकाली जा रही है पोस्ट ऑफिस द्वारा ग्रामीण डाक सेवक की। जी हां दोस्तों, ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस की वैकेंसी है, एक हजार एक सौ अठारह वैकेंसी है। इसके अलावा और भी वैकेंसीज आ चुकी है जो आप हमारी वेबसाइट पर जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। आवेदन केवल आपको ऑनलाइन करना होगा। सैलरी आपको दस हजार से चौदह हजार पांच सौ रुपए पर मंथ मिलेगी। झारखंड पोस्ट ऑफिस की जॉब लोकेशन है। एज लिमिट अठारह से चालीस वर्ष है और आयु सीमा में छूट लग है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं एप्लीकेशन फीस यहां पर जो है ऑल अदर कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपए है और यहां पर पीडब्ल्यूडी और फीमेल के लिए जो है बिल्कुल फ्री है, ठीक है। और यहां पर पेमेंट जो है आप ऑनलाइन करा सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन दसवीं के साथ में अगर आपके पास कंप्यूटर का बेसिक नॉलेज है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और यहां पर आवेदन बारह नवंबर से लेकर ग्यारह दिसंबर दो हज़ार बीस तक शुरू होंगे, चलेंगे। तो यहां पर आप आवेदन कर सकते हैं। नोटिफिकेशन के साथ में आपको लिंक मिलेगा, यहां से आप नोटिफिकेशन को भी डाउनलोड करके चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की आठ वैकेंसी की जानकारी। इन वैकेंसी के अलावा और भी वैकेंसीज आ चुकी है जिसकी जानकारी आप हमारी वेबसाइट से ले सकते हैं। तो आज ही गूगल में सर्च करें Sarkari Today News dot com, यहां पर आप जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स।